Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2023 में। मिसलेनियस Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा पहला लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम मई महीने के मिसलेनियस Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article
National behaviour change communication framework for garbage free cities के बारे में है। हम चाहते हैं कि हमारे शहरों में कचरा ना हो, इसके लिए हमें बिहेवियर में बदलाव लाना होगा। Ministry of housing and urban affairs ने स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 के तहत ये इनिशिएटिव लॉन्च किया, जो एक जन आंदोलन चल रहा है कि हमें गार्बेज फ्री सिटीज़ बनानी है जहां कचरा ना हो। उसके लिए ये एक गाइडिंग डॉक्यूमेंट या ब्लूप्रिंट की तरह वर्क करेगा। इनको फॉलो करके हम लोगों को एजुकेट करेंगे, कैंपेन्स के थ्रू कम्युनिकेट करेंगे कि आपको कैसे अपने शहर को साफ रखना है। फोकस एरिया होगा कि सोर्स एग्रीगेशन हो कचरे का, गीला कचरा, सूखा कचरा, फर्दर कलेक्शन, ट्रांसपोर्टेशन, वेस्ट की प्रोसेसिंग, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट, ये सब बढ़िया किया जाए, इसके लिए काम किया जाएगा। यहाँ पर देखिए आयन कंसंट्रेशन पोलराइजेशन पे हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है। मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के रिसर्चर्स ने हाल ही में एक पोर्टेबल डीसेलिनेशन यूनिट को डेवलप किया है, जिसका वेट 10 केजी के आसपास होगा। ये पानी में से जो पार्टिकल्स हैं या साल्ट हैं उसे हटा के पानी को पीने लायक बना सकता है। हल्का होगा, महज 10 केजी का ये एक सूटकेस जैसा इक्विपमेंट होगा जिसको आप साल्ट वाटर में डालिए, उसकी जो पाइप्स हैं, और वो उसे डीसेलिनेट करके उसे प्योर करके पीने लायक बना देगा। ये इलेक्ट्रिसिटी के पावर का इस्तेमाल करता है ड्रिंकिंग वाटर के जो भी इम्प्योरिटीज़ हैं, साल्ट है, उनको निकालने के लिए। सबसे खास बात, ये ज़्यादा एनर्जी नहीं लेता। ज़्यादा एनर्जी ना लेने का कारण ये है, मतलब जितना आपकी मोबाइल की बैटरी को एनर्जी चाहिए बिल्कुल उतनी ही एनर्जी में ये डिवाइस काम कर जाती है। इसका रीज़न ये है because ये जो टेक्निक इस्तेमाल करता है that is ion concentration polarisation. Ion concentration polarisation में बेसिकली होता क्या है कि ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करते हैं। वो इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव और निगेटिव चार्जेस को अलग-अलग करता है और उसी की मदद से वो जो इम्प्योरिटीज़ हैं उनको बाहर कर देता है और जो क्लीन वाटर है उसे अलग कर लेता है। जबकि जो जनरल सेलिनाइजेशन प्लांट्स होते हैं उनमें पानी को एक फिल्टर से गुजारा जाता है और पानी को फिल्टर से गुजारने के लिए आपको एक प्रेशर पंप की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि फिर आपको दबाव बनाना पड़ता है और अगर आप प्रेशर पंप का इस्तेमाल करेंगे तो आपको ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी की भी ज़रूरत पड़ेगी। चूँकि यहाँ पे प्रेशर पंप का इस्तेमाल नहीं होता, रेदर हम इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करके पानी को प्योर कर रहे हैं, तो बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी में ये डिवाइस काम कर जाती है और ये इसका मेरिट है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सेकंड स्ट्रीम वाटर की निकलती है, इवेंचुअली जो कचरा होता है उसको डिस्चार्ज करते हैं, सलाइन वाटर बाहर निकाल देते हैं। That is very simple. इसका कई तरीके से फ़ायदा हो सकता है। जो आइलैंड कंट्रीज़ हैं, जो सोल्जर्स वगैरह कहीं पे जा रहे हैं, जहाँ पे वाटर स्ट्रेस एरिया है, वहाँ पर हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन इसके साथ एक छोटा सा सोलर पैनल लगा के हम उससे भी इलेक्ट्रिसिटी लेकर पानी जो है उसे प्योर करके पीने लायक बना सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया सी डिवाइस है ये। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 के बारे में है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे यानी कि 3 मई के दिन इसका ट्वेंटियथ एडिशन पब्लिश किया गया। इसे पब्लिश किया गया रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स यानी कि आरएसएफ के द्वारा। तो एक जो बहुत ही साधारण सा प्रश्न बनता है वो तो यही होगा कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स को पब्लिश कौन करता है। तो सही जवाब रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स यानी कि आरएसएफ।
इसका जो एम है that is कि जो जर्नलिस्ट हैं 180 देशों में या फिर टेरिटरीज में हम एसेस करें कि उनकी स्टेट यानी कि अवस्था क्या है, क्या वो फ्रीडम के साथ जो भी अपना जर्नलिज्म है वो कर पा रहे हैं अथवा नहीं। यहाँ पे देखिए पाँच इंडिकेटर्स हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है, that is political context, legal framework, economic context, socio culture context और सिक्योरिटी। तो पाँच इंडिकेटर्स के बेसिस पे इवेल्युएट किया जाता है कि जर्नलिस्ट कितनी फ्रीडम के साथ अपना काम कर पा रहे हैं। जो इंडेक्स है इसमें प्रेस फ्रीडम को इफेक्टिवली इस बेसिस पे इवेल्युएट किया जाता है कि कोई जर्नलिस्ट, वो एक इंडिविजुअल के तौर पे हो सकते हैं, किसी ग्रुप में हो सकते हैं, क्या वो आसानी से न्यूज़ को सेलेक्ट, प्रोड्यूस, डेसिमिनेट कर पा रहे हैं, इन्फॉर्मेशन क्या वो लोगों तक आसानी से कन्वे कर पा रहे हैं, ऐसी कोई जानकारी जो पब्लिक इंटरेस्ट में हो, वो क्या public sorry political, economic, legal या सोशल इंटरफेरेंस फेस तो नहीं कर रहे, क्या वो फ्री हैं किसी प्रकार के फिजिकल या मेंटल थ्रेट को लेकर। इसी चीज को इवेल्युएट करके प्रेस की फ्रीडम को मेजर किया जाता है। टॉप फाइव में जो कंट्रीज रही those were Norway, Denmark, Sweden, Estonia और फिनलैंड। भारत की रैंक पिछले साल की तुलना में आठ प्लेसेस गिर गई है। पिछले साल जहां हमारी रैंक वन फोर्टी सेकेंड थी वो इस बार वन फिफ्टीएथ है, यानी कि एक सौ पचासवीं है। एक सौ अस्सी देशों में ये इवेल्युएशन किया गया है। तो भारत में प्रेस फ्रीडम कम हुई है according to this index. World press freedom day के बारे में बात करें तो इसे यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने 1993 में डिक्लेयर किया। यूनेस्को का जो एक जनरल कॉन्फ्रेंस था 1991 में, उसी के रिकमेंडेशन पे उन्नीस सौ इक्यानवे में विंडहोक डिक्लेरेशन जिसे यूनेस्को ने अडॉप्ट किया था, उसी दिन को बेसिकली हम वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे के तौर पे ऑब्जर्व करते हैं। यहाँ पर फोकस इस बात पर होता है कि हम डेवलपमेंट करें एक फ्री, इंडिपेंडेंट और प्लूरलिस्टिक प्रेस का। प्लूरलिस्टिक प्रेस का मतलब होता है कि सोसाइटी के हर सेगमेंट का उसमें रिप्रेजेंटेशन हो। 2022 की थीम रही जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सीज। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल लैप्सस के बारे में है। मार्च 22 को ऑथेंटिकेशन प्लेटफॉर्म ओक्टा ने भी कंफर्म किया कि जो एक छोटा सा ग्रुप है हैकर्स का लैप्सस, उसने उनके सिक्योरिटी सिस्टम को ब्रीच करने की कोशिश की थी तीन महीने पहले। साउथ अमेरिका बेस्ड ये एक थ्रेट ग्रुप है। ऐसा कहा जाता है कि दो बच्चे हैं जो इसे रन करते हैं, एक की उम्र टीनेजर्स हैं बेसिकली, एक की उम्र 16 साल है, दूसरे की 17 साल है। तो छोटा सा हैकिंग ग्रुप, लेकिन उन्होंने बहुत बड़े बड़े ब्रीचेस किए हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट में भी इन्होंने सेंध लगा दी थी। फर्दर ये अपने विक्टिम्स को पब्लिकली टॉन्ट भी करते हैं, उनके इंटरनल डॉक्यूमेंट्स या सोर्स कोड पब्लिक कर देते हैं, लीक कर देते हैं। तो शरारती किस्म का ये हैकिंग ग्रुप है लैप्सस। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे अगला आर्टिकल जो कि ग्लोबल रिपोर्ट और फूड क्राइसिस 2022 के बारे में है। इसे अभी हाल ही में रिलीज किया गया। तो पहला सवाल तो ये बनता है कि इस रिपोर्ट को रिलीज कौन करता है। As you know, reports and all पे क्वेश्चन लगभग हर साल पूछ लिए जाते हैं। तो इस रिपोर्ट को रिलीज करता है global network against food crisis. ये एक अलायंस है, एक इंटरनेशनल अलायंस, जिसमें United Nations, European Union, governmental और नॉन गवर्नमेंटल एजेंसीज एक साथ मिलकर फूड क्राइसिस को हैंडल करने की कोशिश करते हैं। फोकस एरिया कुछ ऐसे कंट्रीज पर होता है, ऐसे रीजन्स पे होता है जहां पे जितनी फूड नीड है उनकी रीजनल या नेशनल लेवल की कैपेसिटी उतनी फूड को जनरेट करने की है नहीं, वो कम है।
ऐसे देशों को संज्ञान में लेकर इस फूड क्राइसिस को इवेलुएट करते हैं। क्या निकल के आया? एक सौ तिरानवे मिलियन लोग हैं तिरपन देशों में जो इस प्रकार की फूड इनसिक्योरिटी फेस कर रहे हैं 2021 में, और ये 2020 की तुलना में ज़्यादा है। तिरपन देश यानी कि 53 कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे फूड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और इनमें कुछ देश बहुत ही ज़्यादा अफेक्टेड हैं, जैसे कि Democratic Republic of Congo, Ethiopia, Yemen और अफगानिस्तान। यहाँ पे फूड क्राइसिस मैसिव है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हैफलॉन्ग हिंदी के बारे में है। देखिए, अभी मामला ये चल रहा था कि सेंटर ने ये बोला कि हम नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में हिंदी को एक कंपलसरी सब्जेक्ट बनाएंगे, जहाँ पे कई सारे राज्य इसका विरोध कर रहे थे। इन बिटवीन मामला हैफलॉन्ग हिंदी का भी आया कि हैफलॉन्ग हिंदी किस प्रकार से अपने एग्जिस्टेंस को प्रिजर्व कर पाएगा। हैफलॉन्ग हिंदी एक नेटिवाइज्ड हिंदी लैंग्वेज है जो आसाम का जो एकमात्र हिल स्टेशन है दीमा हसाओ, वहां पर बोला जाता है। इसे पहले नॉर्थ चाचर हिल इस नाम से भी पुकारा जाता था। वहां पे रेलवे बनाने के लिए हिंदी भाषी लोगों को लेकर जाया गया था अंग्रेजों के द्वारा। 1899 के आसपास रेलवे का काम कंप्लीट हो रहा था, लेकिन वहां के जो नॉन ट्राइबल सेटलर्स थे उन्होंने आपस में कम्युनिकेट करने के लिए, चूंकि वो हिंदी का इस्तेमाल बहुत फ्रिक्वेंटली नहीं कर सकते थे, फिर भी उन्होंने कोशिश की और फाइनली हमें एक लैंग्वेज का ब्लेंड मिला जिसमें हिंदी शामिल थी लेकिन कुछ और भी एलिमेंट्स शामिल हो गए और उस लैंग्वेज को नाम दिया गया हैफलॉन्ग हिंदी। जो हैफलॉन्ग हिंदी है वहाँ पे जो दिमासा पीपल रहते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है उसी के नाम पे इसका नाम रख दिया गया। दिमासा पीपल डोमिनेंट हैं उस पूरे रीजन में। तो जो हैफलॉन्ग हिंदी है वो तिब्बतो बर्मन ग्रामर का इस्तेमाल करती है, हिंदी ग्रामर का यूज नहीं करती। हालांकि हिंदी के कई सारे वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं, इसमें नेपाली और बंगाली वोकैब का भी इस्तेमाल किया जाता है। इनकी अपनी जो चिन्ह है लिखने के लिए वो अलग से इस्तेमाल करते हैं जो हिंदी से डिफरेंट है। तो ये हैफलॉन्ग हिंदी की बात हो गई। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो बायोल्यूमिनेसेंस जो फायरफ्लाइज के अंदर होता है उसके बारे में है। फायरफ्लाइज आप जानते हैं ना, जुगनू आपने देखा भी होगा। एक रेयर फिनोमेना हमें देखने को मिला फायरफ्लाइज इल्यूमिनेट फॉरेस्ट का अनामलाई टाइगर रिजर्व में। हमें जंगल का एक पूरा हिस्सा एकदम चमकदार दिखा, तो बड़ा ब्यूटीफुल सा सिनेरियो बन गया था। इसी रेफरेंस में फायरफ्लाइज न्यूज में आए। तो जो फायरफ्लाइज यानी कि जुगनू होते हैं उनकी बॉडी में केमिकल रिएक्शन होता है जिसकी वजह से आपको लाइट जलती हुई दिखती है। ये जो पूरा लाइट का प्रोडक्शन होता है उनकी बॉडी में, इसे बायोल्यूमिनेसेंस कहा जाता है। बेसिकली उनकी बॉडी में जो पूरा एक केमिकल रिएक्शन होता है उसमें जो ऑक्सीजन होता है वो कैल्शियम एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट यानी कि एटीपी के साथ कंबाइन हो जाता है। फर्दर जो केमिकल लूसीफेरिन है वो लूसीफेरस के प्रेजेंस में ऑक्सीजन के साथ मिलता है और फिर एक एंजाइम जनरेट होता है और वो जो एंजाइम होता है वही लाइट जनरेट करता है उनकी बॉडी में। जो लाइट बल्ब होता है वो लाइट के साथ साथ बहुत हीट भी जनरेट करता है, लेकिन जो जुगनू में लाइट जलती है वो कोल्ड लाइट होती है, क्योंकि अगर बल्ब की तरह उनका शरीर गर्म भी हो जाएगा लाइट के साथ तब वो बचेंगे क्या, जिंदा ही नहीं बचेंगे, फिर वो कहाँ से लाइट जलाएंगे आपके लिए कि आपको बहुत आनंद आ जाए।
फर्दर जो लाइट का एमिशन होता है उसमें एनर्जी बहुत जनरेट नहीं होती and that is the reason कि बहुत हीट जनरेट नहीं होती। जो केमिकल रिएक्शन होता है इसे फायरफ्लाइज कंट्रोल करते हैं, इसीलिए जब ऑक्सीजन की प्रेजेंस बढ़ती है तो लाइट जलती है और जब कम हो जाती है तो बुझ जाती है। तो दैट इज द सिनेरियो जो बायोल्यूमिनेसेंस आप फायरफ्लाइज में देखते हैं वो ऐसे वर्क करता है। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि रक्षा के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इस पोर्टल को इंट्रोड्यूस किया है जहां पे डायरेक्टली जो पेंशनर्स हैं उनके फंड को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। ये बेसिकली एप्लीकेबल है आर्म फोर्सेस में आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और डिफेंस सिविलियंस के लिए। वेब बेस्ड पोर्टल्स होंगे जहां पर वेब बेस्ड पोर्टल होगा बेसिकली, जहां पे जो डिफेंस पेंशनर्स हैं वो डायरेक्टली बैंक अकाउंट के माध्यम से अपनी पेंशन अवेल कर पाएंगे। कोई ग्रीवांस है तो उसे भी एड्रेस कर दिया जाएगा। उन्हें जो रिसीट है वो जो भी बैंक्स प्रोवाइड करवाएंगे वो एक पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी की तरह वर्क करेंगे, एक इमीडिएशन की तरह वो काम करेंगे। पेंशन साइकिल में जो भी एक्टिविटीज इन्वॉल्व होती है जैसे कि sanction, disbursement, revision, service grievance, request management, सब कुछ इसी पोर्टल के माध्यम से हो जाएगा। अभी हाल ही में पुलित्जर प्राइज न्यूज में आया। चार इंडियन फोटोग्राफर्स की एक टीम को जो रॉयटर्स न्यूज एजेंसी से हैं उन्हें पुलित्जर प्राइज दिया गया है। उनके नाम है दानिश सिद्दीकी, अदनान अबीदी, सना इरशाद मत्तो और अमित दवे। 2022 का पुलित्जर प्राइज इन्होंने जो कोविड नाइनटीन क्राइसिस के दौरान अपनी फोटोग्राफी की और जो कवरेज दिया उसके लिए इन्हें प्राइज दिया गया है। पुलित्जर प्राइज की बात करें तो इसे 1970 में स्टैब्लिश किया गया था। जोसेफ पुलित्जर, उनकी विल के अकॉर्डिंग उन्होंने ऐसा विल किया था कि हाँ ये प्राइज दिया जाना चाहिए। अमेरिका की जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी है वो इस प्राइज को देती है और पुलित्जर प्राइज बोर्ड होता है जो चूज करता है कि किसे ये प्राइज देना है। पुलित्जर प्राइज जो है ये newspaper, magazine, online journalism, literature, musical composition, इन सभी के लिए दिया जाता है। जो प्राइजेस हैं वो 21 कैटेगरीज में दिए जाते हैं। भारत में पहली बार या किसी इंडियन को, गोविंद बिहारी, बिहारी लाल जी को फॉर द फर्स्ट टाइम ये प्राइज दिया गया था 1937 में। हमारा next article PM Vani across 100 railway stations के बारे में है। अभी हाल ही में रेल टेल ने पीएम वानी को 100 रेलवे स्टेशंस तक पहुंचा दिया है एंड दैट्स वाई वो न्यूज में आए। Prime minister wifi access network interface, यहाँ पर 100 रेलवे स्टेशंस पर दो हज़ार तीन सौ चौरासी वाईफाई हॉटस्पॉट लगा के 22 राज्यों को कवर करते हुए इंटरनेट सर्विस दी गई। रेलटेल जो कि एक मिनी रत्ना कैटेगरी की कंपनी है, पीएसयू है, उसने इसे लॉन्च किया है। ठीक है, यहां पर देखिए इसके माध्यम से वाईफाई नेटवर्क को अगर किसी एंड्रॉइड यूजर को एक्सेस करना है तो उन्हें वाई डॉट एक एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल करना होगा और इसके माध्यम से वो रेलवे के दौरान अपनी इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी अटेन कर सकते हैं। हमारा next article tissue culture plant के बारे में है। हाल ही में सेंटर ने agriculture and the processed food product export development authority यानी कि अपेडा के साथ मिलकर एक वेबिनार कंडक्ट किया टिश्यू कल्चर प्लांट्स के ऊपर। हमारा फोकस ये है कि हम टिश्यू कल्चर प्लांट्स का जो एक्सपोर्ट है उसे बढ़ा सकें। टिश्यू कल्चर प्लांट्स क्या होते हैं? कल्चर का मतलब होता है ग्रो करवाना।
यहाँ पे बेसिकली हम एक कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में जो प्लांट्स हैं उन्हें कल्चर करते हैं। इसके लिए हम प्लांट्स के टिश्यूज का इस्तेमाल करते हैं। It's very simple. एक पेड़ है, आप इस पेड़ की एक पत्ती ले लीजिए और इस पत्ती का एक छोटा सा हिस्सा लेकर उसका जो टिश्यू है उसको लैब में लेकर जाइए, उसकी सेल्स को लैब में लेकर जाइए, उसके टिश्यूज का इस्तेमाल करके आप ऐसे ही कई सारे जार्स में कई सारे पौधे तैयार कर लीजिए। इसे कहा जाएगा टिश्यू कल्चर प्लांट। मतलब आपने किसी प्लांट के टिश्यू को उठाया, आप उसे लैब में लेकर गए, आपने उसे कल्चर किया और प्लांट तैयार कर दिया, तो टिश्यू कल्चर प्लांट हो गया ना। अब जब हम टिश्यू कल्चर प्लांट बनाते हैं तो इसमें हम प्लांट का सीड, ऑर्गन, एक्सप्लांट, टिश्यू, किसी भी चीज या सेल, उसे chemically defined synthetic nutrient medium में तैयार करते हैं। यहाँ पे हम कंट्रोल करते हैं लाइट, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को। कुल मिला के हम ऐसे प्लांट्स को एक कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में तैयार करते हैं। ये तो स्पेसिफिकेशन है। फायदा ये होता है कि आप बहुत ही जल्दी मेच्योर प्लांट तैयार कर सकते हैं। दूसरा कि यहाँ पे डिसीज, पेस्ट या पैथोजेंस के ट्रांसमिट होने की संभावना कम होती है। ऐसा संभव है कि एक पेड़ जिसके टिश्यूज हमने लिए, हम उससे जो टिश्यू कल्चर प्लांट बनाएं वो उस डिसीज से फ्री हो जो डिसीज इसमें है। यहां पर हम इसके वो टिश्यूज ले सकते हैं जो न्यूली बिल्ट हो रहे हैं, जैसे कि आप बिल्कुल नई पत्तियां उठा लीजिए, वो नई पत्तियां जहां पर टिश्यूज का लगातार डिवीजन हो रहा है, तो वो फ्रेश टिश्यूज हैं या फ्रेश सेल्स हैं। जब आप उनका इस्तेमाल करके टिश्यू कल्चर प्लांट तैयार करेंगे तो उसमें चूंकि लेटेस्ट डिविजन्स हैं, नए डिविजन्स हैं, तो जो नया प्लांट तैयार होगा उसमें वो बीमारी नहीं आएगी जो इस पेड़ में है। इन जनरल आपको कंफ्यूजन हो सकती है कि जब हम उसी पेड़ का टिश्यू इस्तेमाल कर रहे हैं तो बीमारी क्यों नहीं आएगी, क्योंकि हम वहां पर वो पत्तियां इस्तेमाल करेंगे या वो पार्ट इस्तेमाल करेंगे पेड़ का जो बहुत ही तेजी से डिवाइड हो रहा है, जिसके टिश्यूज या जिसके सेल्स बहुत तेजी से डिवाइड हो रहे हैं, तो उसको इस्तेमाल करके अगर हम बनाएंगे टिश्यू कल्चर प्लांट तो डिसीज नहीं जाएगी। जेनेटिक प्लांट का मटेरियल हम आसानी से स्टोर कर पाएंगे। अपेडा इसके लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस भी देता है कि हम quality tissue culture planting material export कर पाएं। 2020-21 में हमने 17.17 मिलियन का ये एक्सपोर्ट किया, जिसमें 50% तो हमने नीदरलैंड्स को ही किया। हमारा जो एक्सपोर्ट होता है ये 10 देशों में, जिनमें टॉप पे जो 10 कंट्रीज हैं उनमें नीदरलैंड्स है, USA, Italy, Australia, Canada, Japan, Kenya, Senegal, Ethiopia और नेपाल। इन्हें हम टिश्यू कल्चर प्लांट्स या उसका मटेरियल एक्सपोर्ट करते हैं। हम हमारा नेक्स्ट आर्टिकल थॉमस कप के बारे में है। इंडिया के लिए बहुत ही प्राउड मोमेंट रहा जब इंडिया ने पहली बार थॉमस कप का टाइटल अपने नाम किया और हमने ऐसा करते वक्त 3-0 से इंडोनेशिया को हराया। थॉमस कप फाइनल इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में ही था। बहुत ही लैंडमार्क विक्ट्री रही ये इंडिया के लिए। मैं आपको बता दूं कि थॉमस कप के 30 एडिशंस हो चुके हैं, जिनमें से 14 इंडोनेशिया ने जीते हैं और अभी तक इंडिया के पहले केवल 5 ऐसे देश थे जिन्होंने कभी न कभी इस खिताब को अपने नाम किया था। तो मतलब 30 टूर्नामेंट्स और 14 बार का विजेता इंडोनेशिया, उसे हराकर इंडिया ने ये कप पहली बार अपने नाम किया और वो छठवां देश बन गया जिसके पास थॉमस कप है। थॉमस कप बेसिकली इसे कई बार वर्ल्ड मेंस टीम चैंपियनशिप कहा जाता है। ये एक बैडमिंटन कंपटीशन है, इंटरनेशनल बैडमिंटन कंपटीशन है। कई दफा चूंकि काफी सिग्निफिकेंट कंपटीशन होता है तो इसे बैडमिंटन का वर्ल्ड कप भी कह दिया जाता है। इसमें वो सभी टीम्स खुद को रिप्रेजेंट करती हैं जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का पार्ट है। पहला टूर्नामेंट इसका 1948-49 में हुआ और उसके बाद से हर दो साल में एक बार इस टूर्नामेंट को आयोजित किया जाता है। सर जॉर्ज एलन थॉमस का ये आइडिया था, जो कि बहुत ही सक्सेसफुल इंग्लिश बैडमिंटन प्लेयर रहे थे 1900 के दशक में। उन्होंने ये कहा कि इस प्रकार का कोई होना चाहिए टूर्नामेंट, और ये टेनिस का जो डेविस कप है उसी से इंस्पायर्ड है। हर दो साल में एक बार इस टूर्नामेंट को आयोजित किया जाता है। I told you कि इसके 30 टूर्नामेंट्स हो चुके हैं, जिनमें से 14 बार इंडोनेशिया जीता है और भारत पहली बार इस खिताब को जीत पाया है। तो डेफिनेटली बहुत ही सिग्निफिकेंट विक्ट्री है और प्राउड मोमेंट है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एंडोसल्फान के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में केरला की सरकार को लताड़ लगाई, स्लैम किया, फटकार लगाई, ये कहते हुए कि आपने कुछ भी नहीं किया है एंडोसल्फान पेस्टिसाइड एक्सपोजर के विक्टिम्स को। काफी लंबे समय पहले ये देखा जाने लगा कि कई सारे लोगों ने निगेटिव सिम्टम्स दिखाने शुरू कर दिए केरला का जो कसरगोड वाला रीजन है बेसिकली वहां पे, और कारण के तौर पे जो निकल के आया that was endosulfan pesticide. Endosulfan pesticide के इस्तेमाल को काफी पहले बंद कर दिया गया था, 2011 के दौरान ही कोर्ट ने उसे रोक दिया था और ग्लोबली भी इसे बंद कर दिया गया क्योंकि इसके बहुत ज्यादा नुकसान देखे जा रहे थे। कई सारे लोगों ने कोर्ट के सामने कंपनसेशन की मांग करी और फाइनली कोर्ट ने 2017 में आदेश दिया कि विक्टिम्स को 3 महीने के भीतर 5 लाख रुपए का कॉम्पनसेशन दिया जाए। इस संबंध में अभी तक कॉम्पनसेशन नहीं दिया गया है। महज 8 लोगों को ये कॉम्पनसेशन दिए गए हैं, जबकि ये कॉम्पनसेशन बहुत बड़ी संख्या में लोगों को दिए जाने हैं, 3000 से ज्यादा लोगों को। एंडोसल्फान एक ऑर्गेनोक्लोरीन पेस्टिसाइड है जिसे धीमे-धीमे पूरी दुनिया में फेज आउट कर दिया गया है। इसके बहुत ही निगेटिव और एनवायरमेंटल इंपैक्ट्स होते हैं, हेल्थ और एनवायरमेंटल इंपैक्ट्स होते हैं। इंडोसल्फान बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल हो गया क्योंकि ये टॉक्सिसिटी को बढ़ा रहा था, बायो एक्यूमुलेशन बहुत ज़्यादा होता है, ये किसी भी ऑर्गेनिज्म में चला जाए तो फिर एक्यूमुलेट होता रहता है, और ये एंडोक्राइन डिसरप्टर हमारी बॉडी में इसे भी नुकसान पहुंचाता है। ग्लोबल सिनेरियो की बात करें तो इसे रोकने के लिए 2011 में आया Stockholm convention on persistent organic pollutants 2011 में, और ये 2012 में इफेक्टिव हुआ, जिसके तहत इंडोसल्फान की मैन्युफैक्चरिंग और यूज को बंद कर दिया गया because ये ह्यूमन हेल्थ के लिए एक थ्रेट साबित हो रहा था। इंडियन सिनेरियो में सुप्रीम कोर्ट ने एक इंटरिम ऑर्डर के माध्यम से 2011 में जो कई सारे केरला के कसरगोड में इंसिडेंट्स आ रहे थे इंडोसल्फान के साइड इफेक्ट्स के, उसके चलते इसे बैन कर दिया कि प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन या इंडो जो यूज है इंडोसल्फान का भारत में नहीं होगा।
लेकिन जो कॉम्पनसेशन की बात की गई थी वो अभी तक दी नहीं गई है, तो इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा ह्यू एंड क्राई है और कई सारे जो विक्टिम्स हैं वो काफ़ी लंबे समय से अपने कॉम्पनसेशन का वेट कर रहे हैं। इसके पहले इसका इस्तेमाल cotton, cashew, fruit, tea, paddy, tobacco etcetera पे स्प्रे करने के लिए किया जाता था in the form of pesticides, जो व्हाइट फ्लाइज, बीटल्स और वॉर्म्स के अगेंस्ट में वर्क करता था, लेकिन इसका ह्यूमन हेल्थ पे भी बड़ा नुकसान रहा। हमारा next article first international migration review forum के बारे में है, जहां पर minister of state for external affairs V Muraleedharan एक इंडियन डेलीगेशन को लीड करेंगे और इस रिव्यू फोरम में शामिल होंगे, 17 से 20 मई के बीच में शामिल हो रहे हैं। ये एक primary inter governmental global forum है जहां पे हम बातचीत करते हैं कि लोग एक दूसरे देश से दूसरे देश में जब माइग्रेट कर रहे हैं तो उसका लोकल, नेशनल, रीजनल या फिर ग्लोबल लेवल पे क्या प्रोग्रेस है, उसके क्या इंपैक्ट्स एंड ऑल होते हैं, उसे रिव्यू करते हैं वो प्रॉपरली इस मीटिंग में। कोशिश की जाती है कि हम सेफ, ऑर्डरली और रेगुलर माइग्रेशन को इंश्योर करें। यहाँ पर चार इंटरैक्टिव मल्टी स्टेक होल्डर्स होते हैं जहां पर राउंड टेबल या पॉलिसी डायलॉग या प्लीनरी में बातचीत की जाती है। हमारा next article respiratory syncytial virus के बारे में है। हाल ही में लैंसेट में एक जो रिपोर्ट है वो पब्लिश की गई, जिसमें यह बताया गया कि जो लोअर रेस्पिरेटरी इलनेस होती है, जो कॉज होती है आरएसवी के माध्यम से, यानी कि जो रेस्पिरेटरी सिंशियल वायरस है, ये जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम क्रिएट करता है, अकेले 2019 में 5 साल से कम उम्र के 1 लाख बच्चों की मौत इसकी वजह से हुई है। काफी अलार्मिंग सिचुएशन है आरएसवी को लेकर। आरएसवी बहुत ही कॉमन तरीके का एक्यूट लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, जो कि सांस लेने की जो पूरी स्थिति है उसमें प्रॉब्लम क्रिएट करता है। बहुत अनयूजुअल है कि किसी बच्चे को ये प्रॉब्लम ना हो, मतलब 2 साल से कम उम्र के बच्चे को कम से कम एक बार तो आरएसवी की प्रॉब्लम हो ही जाती है। ये नोज, थ्रोट, लंग्स और ब्रीदिंग पैसेज को इन्फेक्ट करता है। कोई बच्चा अगर किसी ऐसे बच्चे के कांटेक्ट में आ जाए जिसको ये प्रॉब्लम है तो कफिंग, स्नीजिंग या किसिंग ऐसे माध्यम से ये जो बॉडी फ्लूइड है उनके माध्यम से दूसरे बच्चे को भी हो सकता है। ट्रीटमेंट में एक एंटीवायरल ड्रग इस्तेमाल में ली जाती है, that is पैलिविजुमाब, जो कि आरएसवी इलनेस में कारगर साबित होती है। हमारा next article the great Gama के बारे में है। 22 मई 2022 को गूगल ने कमेमोरेट किया द ग्रेट गामा को। उसके लिए एक डूडल बनाया गया क्योंकि ये उनका 144वां जन्म था, जन्म दिवस था बेसिकली। गुलाम मोहम्मद बख्श दत्त 1878 से 1960 के बीच का इनका जीवन काल रहा। इन्हें रुस्तम हिंद का टाइटल मिला। रुस्तम हिंद बेसिकली एक टाइटल होता था जो कुश्ती के किसी पहलवान को दिया जाता था जो सभी को हरा चुका हो। ये टाइटल जीतने के लिए इसके पहले जो रुस्तम हिंद थे उनसे इन्होंने 3 बार बैटल्स की थी, या I will say कि रेसलिंग की थी, बैटल तो अलग चीज़ हो जाएगी, जिसमें 2 बार तो ड्रॉ हुआ था और तीसरी बार में ये इसके पहले के जो रुस्तम हिंद थे उन्हें हरा पाए थे और फिर उन्हें ये टाइटल मिला था। इनका जो रिंग नेम था वो ग्रेट गामा था। इंडियन पहलवानी रेसलर और स्ट्रॉन्ग मैन थे ये बेसिकली। विलेज जब्बोवाल, अमृतसर डिस्ट्रिक्ट का पंजाब प्रोविंस, जो जब हम गुलाम हुआ करते थे अंग्रेजों के उस समय जो पंजाब प्रोविंस था वहीं पर इनका जन्म 1878 में हुआ था।
बीसवीं शताब्दी के आसपास ये एक अनडिफीटेड रेसलिंग चैंपियन बन गए। कुछ मैचेस ड्रॉ जरूर हुए थे लेकिन ये हारे नहीं थे। जैसे जो रुस्तम हिंद इसके पहले के थे उनसे ही इनके दो मैचेस ड्रॉ हुए थे। और ब्रिटेन में भी जब ये लड़ने गए थे तो वहाँ के जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसलर थे, दो घंटे पैंतीस मिनट के मैच में वो भी ड्रॉ ही हुआ था। हालाँकि जब दोबारा मैच होना था तो वो आए नहीं थे, तो उन्हें हारा मान लिया गया था। तो मतलब कुछ मैचेस ड्रॉ जरूर हुए थे इनके लाइफ स्पैन में, बट ये कभी हारे नहीं थे। दैट्स वाई इन्हें अनडिफीटेड रेसलिंग चैंपियन का दर्जा दिया जाता है। वर्ल्ड हैवी वेट चैंपियनशिप 15 अक्टूबर 1910 में जो हुई उसे भी इन्हें अवार्ड किया गया। इनका अनडिफीटेड कैरियर रहा 52 इयर्स का। बावन सालों तक इन्होंने रेसलिंग की और इन्हें कभी कोई हरा नहीं पाया। And that is the reason कि इन्हें सभी मतलब अभी तक का सबसे ग्रेटेस्ट रेसलर भी माना जाता है। जब देश का बंटवारा हुआ तो उस समय ग्रेट गामा ने बहुत सारे हिंदूज की जान भी बचाई, because that was the situation of riot. उसके बाद ये पाकिस्तान में ही सेटल हो गए और इनका अंतिम समय बीम-, बीमारियों में बीता। 1960 में 23 मई को पाकिस्तान के लाहौर में इन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। में मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का जो इकोनॉमिक डिवीजन है उसने वर्ल्ड बैंक के वर्ल्ड गवर्नेंस इंडिकेटर का एक एनालिसिस किया और इंडिया के स्कोर पर भी चर्चा की गई, जिसमें यह पाया गया कि इंडिया का स्कोर अपने पीयर्स से यानी कि आसपास के देशों से काफ़ी ज़्यादा कम है। वर्ल्ड बैंक का जो वर्ल्ड गवर्नेंस इंडिकेटर है ये 215 कंट्रीज या टेरिटरीज को 6 डायमेंशंस जो गवर्नेंस के हैं उनके बेसिस पे इवेल्युएट करता है। Those are voice and accountability, political stability and absence of violence, government effectiveness, regulatory quality, rule of law and control of corruption. ये 6 पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पे ये इवैल्यूएशन किया जाता है। यहाँ पर कुछ और भी इंडिकेटर्स होते हैं जिनको लोगों के परसेप्शन या व्यूज के बेसिस पे तैयार किया जाता है, जिसमें शामिल होते हैं एंटरप्राइज, सिटीजन्स और जो सर्वे एक्सपर्ट्स होते हैं, जो रिस्पोंडेंट्स उन्हें जवाब देते हैं, उसके बेसिस पे भी इवैल्यूएशन होता है। 30 इंडिविजुअल डेटा सोर्सेस होते हैं जिन्हें आधार बना के ये इंडिकेटर्स या जो पूरा ये रिजल्ट है वो तैयार किया जाता है, जिसमें सर्वे इंस्टीट्यूट्स होते हैं, थिंक टैंक्स होते हैं, एनजीओ, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और प्राइवेट सेक्टर फर्म्स होती हैं। इस बार का डब्ल्यू जी आई क्या बोलता है? देखिए, डब्ल्यू, अ, इंडिया का जो डब्ल्यू जी आई स्कोर है वो ट्रिपल बी जो मीडियन है छ-, छह इंडिकेटर्स पे, उसमें काफ़ी बिलो है। वैसे ये जो ट्रिपल बी मीडियन है या माध्य है, ये इन्वेस्टमेंट ग्रेड रेटिंग है जो स्टैंडर्ड्स एंड पुअर्स या फिच जैसी ग्लोबल रेटिंग एजेंसीज देती हैं। ये ए, बी, डबल बी इस तरीके से दिया जाता है। तो उसी बेसिस पर ये ट्रिपल बी का जो एक माध्य निकलता है उसके भी नीचे जाता है, जो कि बहुत अच्छा नहीं है, बिकॉज इसके नीचे अगर रेटिंग गई तो फिर इन्वेस्टमेंट सिचुएशन खराब हो जाती है किसी भी देश की। जो डब्ल्यू जी आई का स्कोर है वो ये बताता है कि इंडिया अभी भी अगर हम उन कंट्रीज़ को रेट करें या रैंक करें जिनके यहाँ गवर्नेंस अच्छा या ख़राब है, तो इंडिया मिडिल में जाएगा, मतलब ना बहुत अच्छा और ना ही बहुत ख़राब। तो इंडिया को यहाँ पे डेफिनेटली वर्क करना चाहिए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे है, that is storage gain in wheat. Punjab के स्टेट प्रोक्योरमेंट एजेंसीज ने भी कहा कि उन्हें स्टोरेज गेन में वेवर चाहिए।
अब स्टोरेज गेन में वेवर, किसके स्टोरेज गेन में वेवर? गेहूं के स्टोरेज गेन में वो वेवर की मांग कर रहे हैं। अब भला ये स्टोरेज गेन क्या होता है? मैं आपको बता दूं कि जो गेहूं होता है उसे एक लिविंग ग्रेन कहा जाता है, मतलब एक ऐसा अनाज जो जिंदा है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसे जब आप स्टोर कर देते हैं तो उसका वेट धीमे-धीमे बढ़ता चला जाता है। अब ये कोई जादू नहीं है। बेसिकली जो गेहूं होता है वो एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर ऑब्जर्व, एब्जॉर्ब करता है, सोखता है। तो जब वो मॉइस्चर का एब्जॉर्प्शन करता है तो धीरे-धीरे उसका वेट बढ़ने लग जाता है। अब इससे क्या होगा, आपने गेहूं खरीदा एक क्विंटल यानी कि 100 किलो, आपने उसे 4 महीने स्टोर किया और वो हो गया 101 किलो। अचानक से गेहूं बढ़ गया, बट एक्चुअली में गेहूं बढ़ा नहीं है, बस गेहूं ने 1 केजी मॉइस्चर सोख लिया है। अब इससे अगर आप किसी को गेहूं बेच रहे हैं तो नुकसान होगा, उसने ड्राई एरिया में रख दिया तो वापस से 100 किलो हो जाएगा। यहां पर देखिए, इसी को कहा जाता है स्टोरेज गेन। गेहूं किसानों से कौन खरीदता है? स्टेट प्रोक्योरमेंट एजेंसीज खरीदती हैं। और इन एजेंसीज से गेहूं कौन खरीदेगा? इन एजेंसीज से गेहूं खरीदेगा फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। अब देखिए 20% गेहूं तो वो तुरंत खरीद लेते हैं जो भी स्टेट प्रोक्योरमेंट एजेंसीज के पास होता है, तो यहां मामला नहीं है। लेकिन 80% जो वो 4 या 6 महीने स्टोर कर लेते हैं वहां पर उनका वेट बढ़ जाता है। तो रूल ये है कि जो स्टेट प्रोक्योरमेंट एजेंसीज हैं, जब वो एफसीआई को गेहूं बेचेंगे तो 100 क्विंटल पे उन्हें 1 केजी गेहूं ज्यादा देना पड़ेगा। ये मान के कि 1 केजी गेहूं का वेट बढ़ गया होगा। स्टोरेज गेन की वजह से उन्हें ये कंपनसेशन देना पड़ता है। उसी कंपनसेशन में वेवर की मांग कर रहे हैं पंजाब के स्टेट प्रोक्योरमेंट एजेंसीज। ये जो वेट बढ़ता है वो ब्रांड में बढ़ सकता है, जो आउटर लेयर होता है जिसमें फाइबर बहुत ज्यादा होता है, जर्म जो कि इनर लेयर होता है, या फिर एंडोस्पर्म जहां पर मिनरल्स एंड विटामिन स्टोर होते हैं, उनकी वजह से ये जो पूरा वेट है वो बढ़ सकता है। तो काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक रहा ये। हमारा next article international tea day के बारे में है। हाल ही में इसे ऑब्जर्व किया गया। पहली बार इंटरनेशनल टी डे को 2005 में ऑब्जर्व किया गया था। 2015 में इंडियन गवर्नमेंट ने प्रपोज किया United Nations Food and Agriculture Organisation को, ऑर्गेनाइजेशन को कि आप इसे ग्लोबल लेवल पे क्यों नहीं कमेमोरेट करते। मई के महीने में I will say twenty first of May को हर साल इंटरनेशनल टी डे ऑब्जर्व किया जाता है। अगर हम चाय के बारे में बात करें तो भारत का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है या जो साउथ वेस्टर्न चाइना है, वहां पर चाय का बहुत ज़्यादा उत्पादन किया जाता है। इस रीजन में मेन सोर्स ऑफ है लाइवलीहुड का लोगों के लिए चाय। टी बोर्ड ऑफ इंडिया, जिसे टी एक्ट के द्वारा 1953 में बनाया गया, कोलकाता में हेडक्वार्टर्ड है। ये ministry of commerce and industry के तहत भारत में टी के प्रोडक्शन को इंश्योर करता है। गवर्नमेंट टी बोर्ड के माध्यम से tea development and promotion scheme भी चलाती है, जहां पर हम फाइनेंशियल असिस्टेंस देते हैं उन इंडस्ट्रीज को जो टी के सेक्टर में काम कर रहे हैं। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो global travel and tourism development index के बारे में है। इसे अभी हाल ही में रिलीज किया गया। तो पहला जो जरूरी सवाल बनता है वो ये है कि इसे रिलीज करता कौन है। इसे रिलीज किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। ये महत्वपूर्ण जानकारी होगी जो दिमाग में रखना जरूरी है। इसके माध्यम से कोशिश ही की जाती है कि ट्रेवल और टूरिज्म सेक्टर जो पूरा है वहां पर एक हेल्दी कंपटीशन बना रहे।
इसमें हम देखते हैं कि कौन सा देश कितना बढ़िया परफॉर्म कर रहा है, उनकी ओवरऑल क्वालिटी कैसी है, फ्यूचर पोटेंशियल कैसा है, वहां पर ट्रैवल एंड टूरिज्म में बढ़ा, बढ़ोतरी देखी जाएगी या फिर ये घटेगा, उसी के बेसिस पे प्रेडिक्शन किया जाता है। इस रैंकिंग का इस्तेमाल कई दफ़ा लोग करते हैं ये डिसाइड करने के लिए कि उनका टूरिस्ट डेस्टिनेशन क्या होगा। अच्छी रैंकिंग का मतलब ये है कि आप टूरिज्म के सेक्टर में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करेंगे और ज़्यादा टूरिस्ट भी अट्रैक्ट होंगे। जो टीटीडीआई है इसमें 117 देशों को इवैल्यूएशन में लिया जाता है। ये हर दो साल में एक बार पब्लिश किया जाता है और ऐसा पिछले 15 सालों से किया जा रहा है। इस पूरे इंडेक्स में होते हैं 5 सब इंडेक्स, 17 पिलर्स और 112 इंडिविजुअल इंडिकेटर्स। 5 सब इंडेक्स, उनका नाम लेना जरूरी है। पहला है इनेबलिंग एनवायरनमेंट, दूसरा travel and tourism policy and enabling conditions, ऐसी कौन सी पॉलिसीज हैं जिनके माध्यम से ट्रैवल एंड टूरिज्म बढ़-, को बढ़ावा मिलेगा, एनवायरनमेंट कैसा है, इंफ्रा कैसा है, तीसरा। चौथा, डिमांड ड्राइवर्स कौन-कौन से हैं, ऐसी कौन सी एलिमेंट्स हैं जो टूरिज्म की डिमांड को बढ़ाएंगे, ट्रैवल एंड टूरिज्म कितना सस्टेनेबल है, इसे भी संज्ञान में लिया जाता है। तो 5 सब इंडेक्स इवैल्यूएशन में आते हैं। क्या निकल के आया? निकल के ये आया कि साउथ एशिया में अभी भी इंडिया एक प्रेफरेबल टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। हालांकि ओवरऑल रैंक हमारी बहुत अच्छी तो नहीं है, पर ठीक है। इंडिया की रैंक फिफ्टी फोर्थ है, 2019 में ये फोर्टी सिक्स्थ थी, खराब ही हुई है, लेकिन फिर भी हम साउथ एशिया में बेहतर कंडीशन में हैं। जापान ने इस लिस्ट को टॉप किया है, US, Spain, France, Germany, Switzerland, Australia, UK, Singapore, Italy, ये टॉप 10 कंट्रीज में शामिल हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल निखत जरीन के बारे में है। निखत जरीन को अभी हाल ही में 52 केजी कैटेगरी में गोल्ड मेडल मिला है। कहां? वुमेन्स वर्ल्ड चैंपियनशिप में, जहां पे उन्होंने थाईलैंड के जितपोंग जुतमस को डिफीट किया फ्लाई वेट फाइनल में। ये कॉन्टेस्ट या ये पूरा जो चैंपियनशिप है वो टर्की के इस्तांबुल में हुआ। जरीन इस लिहाज से पांचवी इंडियन वुमेन्स बॉक्सर बन गई हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। इसके पहले 4 जिन्होंने ये पूरा जो गोल्ड मेडल है वो जीता था उनमें शामिल हैं Mary Kom, Laishram Sarita Devi, Jenny R L और लेखा केसी। निखत जरीन जिनका जन्म 1996 में हुआ है, ये एक इंडियन अमेच्योर बॉक्सर हैं जिनका जन्म तेलंगाना के निजामाबाद में हुआ। अमेच्योर बॉक्सर एक कम समय का बॉक्सिंग कॉन्टेस्ट होता है जिसमें जो भी बॉक्सर्स होती हैं वो सिर पर एक हेलमेट भी पहनती हैं। ये कैटेगरी है बॉक्सिंग की, ठीक है। तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के द्वारा। ये पूरा जो कॉन्टेस्ट करवाया गया था, पूरा ये चैंपियनशिप हुई थी, उसमें ये अमेच्योर जो कैटेगरी है उसी में चैंपियनशिप हुई थी। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप की बात करें तो ये अमेच्योर बॉक्सिंग कॉम्पिटिशन्स करवाते हैं, जहां पर कोशिश ये की जाती है कि प्रमोट, सपोर्ट और गवर्न किया जाए बॉक्सिंग को वर्ल्ड वाइड, उन सभी बेसिक स्पिरिट्स एंड रिक्वायरमेंट के बेसिस पे जो ओलंपिक चार्टर्स में दिए गए हैं।
स्पोर्ट्स पर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं हाल फिलहाल में। एक प्रश्न 2021 में पूछा गया। ये प्रश्न आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप पे था। पहला स्टेटमेंट ये था कि फाइनलिस्ट इस बेसिस पर डिसाइड किए जाते हैं कि उन्होंने कितने मैचेस जीते हैं, और दूसरा ये था कि न्यूजीलैंड रैंक में आगे रहा इंग्लैंड से बिकॉज उसने ज़्यादा मैचेस जीते। तो पहली बात तो जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप होती है उसमें कोई भी देश आगे या पीछे इस आधार पे नहीं होता कि उसने कितने मैचेस जीते हैं, बल्कि उन्होंने कितने पॉइंट्स गेन किए हैं इस बेसिस पर वो आगे या पीछे होते हैं। इस लिहाज से दो के दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाते हैं। हमारा next article alliance of CEO climate action leaders के बारे में है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अभी हाल ही में alliance of CEO climate action leaders के तहत उसके एजिस में ही एक इंडिया चैप्टर लॉन्च किया कि इंडिया बहुत अच्छा काम कर रहा है क्लाइमेट एक्शंस को लेकर, डीकार्बोनाइजेशन एफर्ट्स को लेकर, तो इसके जरिए इंडिया को थोड़ा चेरिश किया जा रहा है। ये जो चैप्टर रहा ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के क्लाइमेट एक्शन प्लेटफॉर्म का ही हिस्सा है। मतलब अगर हम ओवरऑल इस अलायंस की बात करें तो अलायंस है तो कुछ देश इकट्ठा होंगे। ये जो अलायंस है ये कोशिश करता है कि जो पिछले साल एक व्हाइट पेपर रिलीज किया गया था mission 2070, 2070, a green new deal for net zero India on India's low carbon transition by 2070, उसे ये चेरिश करें और उसे इंप्लीमेंट करने की कोशिश करें। ये जो पूरा अलायंस है ये गवर्नमेंट, बिजनेस और सभी स्टेक होल्डर्स को एक साथ लेकर आता है। यहाँ पर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनका भी एक एम्बिशियस पंचमृत प्लेज है कि हम 2070 तक कंट्री को नेट जीरो टारगेट कंप्लीट करवाएंगे। यहाँ पर कोलैबोरेशन होता है जो मैनेजमेंट कंसल्टेंसी कैरनी है और जो Indian think tank Observer Research Foundation है उनके बीच में भी ये क्लाइमेट टारगेट्स को लेकर, नेट जीरो इकोनॉमिक ग्रोथ को लेकर लगातार काम करते हैं। हमारा next article international Booker Prize के बारे में है। टॉम्ब ऑफ सैंड यानी कि रेत समाधि भारतीय भाषा में लिखी गई पहली किताब बन गई है जिसे हाल ही में इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया। बहुत ही प्राउड मोमेंट रहा। यूं तो देखिए जो बुकर प्राइज है वो इंग्लिश में लिखी गई किसी ऐसी किताब को दिया जाता है जो ब्रिटेन या आयरलैंड में पब्लिश की गई हो। इस प्राइज को दिए जाने की शुरुआत तो 2005 में की गई, तब इसे मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज के नाम से दिया जाना, दिया जाता रहा या कई अन्य नाम भी इसके रहे। फाइनली 2014 में यह डिसाइड किया गया कि किसी ऐसी किताब को भी बुकर प्राइज दिया जा सकता है जिसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन हुआ हो।
और जो उसका ट्रांसलेटेड वर्जन है वो यूके या फिर आयरलैंड में पब्लिश हुआ हो। तब रास्ता खुल गया कि इंग्लिश ही नहीं किसी अन्य लैंग्वेज की किताब को भी बुकर प्राइज मिल सकता है, गिवन that उसका ट्रांसलेशन इंग्लिश में कर दिया जाए और उसे ब्रिटेन या फिर आयरलैंड में पब्लिश कर दिया जाए। तो उस क्रम में अन्य लैंग्वेज की किताबों को भी बुकर प्राइज मिलना शुरू हुआ और इसे नाम दिया गया इंटरनेशनल बुकर प्राइज। सो जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज है इसे हर साल एक किताब को दिया जाता है और उसके ट्रांसलेटेड वर्जन को जिसे यूके या फिर आयरलैंड में पब्लिश किया गया हो, जो बात मैं बार बार दोहरा रहा हूं। बेसिक ऑब्जेक्टिव ये रहता है कि क्वालिटी फिक्शंस अन्य लैंग्वेजेस में भी बढ़ें और दुनिया भर में ऐसे फिक्शंस को क्रिएट किया जाए जिससे कि यूके में इस प्रकार की किताबों का जो स्टैटिस्टिक्स है या इंपैक्ट है कुल मिला के वो बढ़े। प्राइज मनी चाहे वो बुकर प्राइज हो या फिर इंटरनेशनल बुकर प्राइज हो, जो इंग्लिश की किताब के लिए दिया जाता है या किसी अन्य लैंग्वेज की किताब जो इंग्लिश में ट्रांसलेटेड हो उसके लिए दिया जाता है, वो सेम ही है। यहां पर देखिए जो प्राइस है वो फिफ्टी थाउजेंड पाउंड का है। जब ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज के तौर पे दिया जाता है तो जो ओरिजिनल ऑथर हैं और जो ट्रांसलेटर हैं दोनों के बीच में इस किताब को बांट दिया जाता है। यहां पर जो शॉर्टलिस्टेड ऑथर या ट्रांसलेटर हैं, जैसे तेरह बुक्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था और उसके बाद फाइनली टॉम्ब ऑफ सैंड को इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया, तो जो अन्य बुक्स या नॉवेल्स शॉर्टलिस्टेड थे उनके ऑथर्स एंड ट्रांसलेटर्स को भी 2500 पाउंड दिए जाएंगे। यहाँ पे नॉवेल्स और शॉर्ट स्टोरीज के कलेक्शन दोनों ही एलिजिबल होते हैं। ये जो टॉम्ब ऑफ सैंड है इसे ओरिजिनली हिंदी में लिखा गया था रेत समाधि के नाम से और 2018 में इस किताब को पब्लिश किया गया था गीतांजलि श्री के द्वारा। मतलब इस किताब की ऑथर हैं गीतांजलि श्री जी और इसका ट्रांसलेशन अमेरिकन इंग्लिश में किया गया 2022 में ट्रांसलेटर डेजी रॉकवेल के द्वारा। तो ये जो प्राइज मनी है ये गीतांजलि श्री और डेजी रॉकवेल दोनों के बीच में डिवाइड हो जाएगा। गीतांजलि श्री जी का ये पांचवा नॉवेल है और ये जो पांचवा नॉवेल है रेत समाधि, जिसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है टॉम्ब ऑफ सैंड, ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज अवेल कर चुका है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्रोजेक्ट निगाह के बारे में है। दिल्ली कस्टम जोन जो कि एक फील्ड फॉर्मेशन है, वहां पर central board of indirect taxes and custom ने इनॉग्रेट किया है project Nigah. Inland container depot जो कि गुरुग्राम में है उस जगह पे। इसके बेसिक ऑब्जेक्टिव तो ये है कि जो भी कंटेनर्स आ रहे हैं उन पर वापस अच्छी तरीके से निगाह रखी जाए, उनकी विजिबिलिटी को इंश्योर किया जाए और ये कोशिश की जाए कि वो जल्दी से जल्दी अपना क्लियरेंस अटेन कर लें, उन्हें जहां जाना है वो पहुंच जाएं। इससे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा मिलेगा और जो प्रिवेंटिव चेक्स हैं हम उन्हें भी रोक पाएंगे। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रोजेक्ट निगाह किस बारे में है तो आप जानते रहिए कि जो कंटेनर्स हैं उनकी प्रॉपर सुपरविजन, उनकी बेटर विजिबिलिटी और टाइमली क्लियरेंस के लिए प्रोजेक्ट निगाह को लॉन्च किया गया।
हमारा next article first movers coalition के बारे में है। इंडिया ने जापान और स्वीडन के साथ मिलकर जो फर्स्ट मूवर्स कोलिशन है उसके स्टीयरिंग बोर्ड को ज्वाइन कर लिया है। बेसिक ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि हम हैवी सेक्टर्स को डीकार्बोनाइज करें, यानी कि कार्बन के एमिशन को कम किया जाए। मैं आपको बता दूं कि सात ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पर बहुत ज्यादा कार्बन का एमिशन होता है। उनके नाम आपको बता देता हूं, वो हैं aluminium, aviation, chemicals, concrete, shipping, steel और ट्रकिंग। ये सात ऐसे सेक्टर्स हैं जो जितना भी ग्लोबल एमिशन होता है कार्बन का उसका थर्टी परसेंट तो यही कवर कर लेते हैं। और प्राइमरी टारगेट भी यही रहते हैं कि अगर कार्बन एमिशन को कम करना है तो आपको इन सात सेक्टर्स पे ध्यान देना होगा। मामला यह है कि अगर कार्बन एमिशन को कम करने वाली टेक्नोलॉजी को डेवलप कर भी लिया जाए तो वो टेक्नोलॉजी बहुत महंगी होगी। यहां पे इस पूरे कोलिशन का बेसिक ऑब्जेक्टिव यही है कि हम इन सात सेक्टर्स के साथ कोलैबोरेट करके ऐसी टेक्नोलॉजीज को डेवलप करें और उन्हें परसुएट करें कि अगर कोई ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप होती है तो अगर वो महंगी भी है तब भी आप उसे खरीदिए और उसका इस्तेमाल करिए। इससे एक ओर जो कार्बन का एमिशन है वो गिरेगा, दूसरी ओर जो ऐसी टेक्नोलॉजी को डेवलप करने वाले लोग हैं वो इंसेंटिवाइज होंगे, क्योंकि ये इंडस्ट्रीज इस बात को लेकर अश्योर करेंगे कि आप ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करिए, हम उसे ले लेंगे। तो जो फर्स्ट मूवर्स कोलिशन है ये ग्लोबल इनिशिएटिव है जिसे यूएसए ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ मिलकर कॉप 26 की जो मीटिंग हुई ग्लासगो में पिछले साल, वहां पे लॉन्च किया। ये फ्लैगशिप पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है जहां पर कार्बन इंटेंसिव सेक्टर्स में जो एमिशन है उसे कम करने की कोशिश करेंगे थ्रू रीसेंट रिमूवल टेक्नोलॉजीज। यहां पर जो परचेजिंग पावर है इन कंपनीज की उसको इस्तेमाल किया जाएगा, जो 30% ग्लोबल एमिशन कवर कर लेते हैं। जो कोलेशन है वो अर्ली मार्केट क्रिएट करना चाहता है क्लीन टेक्नोलॉजीज का। अर्ली मार्केट का मतलब ये होता है कि इन सात सेक्टर्स को कहा जाएगा कि अगर कोई क्लीन टेक्नोलॉजी आती है तो आप खरीदो, मतलब हम उनके लिए पहले से ही मार्केट डेवलप कर दे रहे हैं। और तब जो रिसर्चर्स हैं या फिर जो इनोवेशन करने वाले लोग हैं उनको पता होगा कि अगर वो कुछ नया डेवलप करते हैं तो सात सेक्टर्स हैं जो खरीदने के लिए तैयार हैं। जो कोलेशन के मेंबर्स होंगे वो इस बात को लेकर कमिटेड होंगे कि अगर कोई नई टेक्नोलॉजी आती है जो कार्बन एमिशन को कम करेगी तो वो उसे खरीद लेंगे, मतलब उसकी जो सप्लाई है वो होते ही उसकी डिमांड बनी रहेगी, वो चाहे नियर जीरो या जीरो कार्बन सॉल्यूशंस हों। अगर उनकी कुछ प्रीमियम कॉस्ट भी है, अगर वो महंगे भी हैं, तब भी ये उसे खरीद लेंगे। तो ये रहा फर्स्ट मूवर्स कोलिशन का बेसिक ऑब्जेक्टिव। हमारा next article Pusa soft wheat one के बारे में है। IARI Indian agriculture research institute ने अभी सॉफ्ट वीट की एक वैरायटी को डेवलप किया है, नाम है पूसा सॉफ्ट वीट वन या फिर एच डी थ्री फोर फोर थ्री। ये एक नर्म गेहूं की प्रजाति है। ये इंडिया का पहला सॉफ्ट वीट वैरायटी है जिसे protection of plant varieties and farmers right authority के द्वारा रजिस्टर भी कर लिया गया है। ये सभी स्टेट्स में उगाया जा सकता है और इसकी जो उपज है वो एक हेक्टेयर में पांच टन तक की होगी। प्रोटीन कंटेंट 11.5% का होगा और ग्लूटेन का लेवल 8.9% का होगा।
इसके कई सारे फायदे हैं। एक तो इसे ग्राइंड करने में कम एनर्जी लगेगी क्योंकि ये नरम होगा तो आटा जल्दी बन जाएगा। दूसरा, आटे को गूंथते वक्त ये कम पानी का इस्तेमाल करेगा। इस प्रकार का गेहूं केक, बिस्किट, नूडल्स इन सबको बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आईएनएस खंडेरी के बारे में है। डिफेंस मिनिस्टर ने अभी हाल ही में इसकी एक विजिट की और इसका एक ओवरव्यू लिया करवार में। स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है आईएनएस खंडेरी। बात करते हैं, ये जो आईएनएस खंडेरी है इसे प्रोजेक्ट 75 जो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स हैं उन्हीं के तहत बनाया गया। ये एक डीजल इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन सिस्टम पे वर्क करता है। इसी प्रकार की एक सबमरीन है ये। ये काफी सोफिस्टिकेटेड है और कई तरीके के काम कर सकती है। जैसे अगर कोई शिप वॉरफेयर में है, सरफेस पे है, तो उसे ये डिस्ट्रॉय कर सकती है। एंटी सरफेस शिप वॉरफेयर में इन्वॉल्व रहेगी, that's true. Anti submarine warfare में कैपेबल है, इंटेलिजेंस गैदर कर सकती है, माइंस बिछा सकती है और सर्विलांस भी कर सकती है। तो बहुत सारे काम कर सकती है आईएनएस खंडेरी। अगर आप मॉडर्न कन्वेंशनल सबमरीन्स की बात करें तो सन 2000 में हमने आईएनएस सिंधु शास्त्र को प्रोक्योर किया था रशिया से। उसके बाद ये पहला मॉडर्न कन्वेंशनल सबमरीन सीरीज है जिसे इंडिया ने खुद ही बनाना शुरू किया। आईएनएस खंडेरी की बात करते हैं तो ये कलवारी क्लास का डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन है। शॉफिस खंडेरी एक मछली होती है जो इंडियन ओशन में पाई जाती है, उसी के नाम पर इस शिप का नाम रखा गया। ठीक है, यहां पर देखिए उसी के नाम पे इस सबमरीन का नाम रखा गया। ध्यान दीजिएगा कि इसी नाम की एक सबमरीन हमारे पास पहले भी हुआ करती थी जिसे सर्विस में लिया गया था 1968 में और इसने 1989 तक इंडिया को सर्व किया। बाद में इसे डीकमीशन कर दिया गया। तो ये नाम वापस से रख के कहीं ना कहीं हमने उस आइडेंटिटी को भी रिवाइव किया। आईएनएस खंडेरी के अलावा कुछ और सबमरीन्स भी बनाई गई अंडर दिस प्रोजेक्ट, जिनमें शामिल हैं करंज, वेला, वगीर, वक्शीर और कलवारी, जो ऑलरेडी पानी में लॉन्च किए जा चुके हैं और जिनका इस्तेमाल किया जा रहा है।